नमस्कार दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, ONLYSUPERQUIZ यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम करेंगे MCQ HSSC, SSC, NTPC और अदर स्टेट पुलिस के लिए। दोस्तों ये देखिए, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। दोस्तों आप थकिए नहीं, आप पढ़ते रहिए, अपनी जिद पर अड़े रहिए, आपको गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, आपके सपने पूरे होंगे। तो दोस्तों आज हम पढ़ते हैं मोस्ट एमसीक्यू। दोस्तों आप हमारी सुपर क्विज में पार्टिसिपेट कीजिए, आप अपना हर सब्जेक्ट मजबूत बनाइए। आप जब तक क्विज नहीं करोगे तब तक सब्जेक्ट का कोई पढ़ने का, रट्टाफिकेशन का कोई मज़ा नहीं है। आप कितने ही रट्टे लगा लो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। आप क्विज खेलिए, क्विज से ही पता लगेगा हम कितने पानी में हैं। तो दोस्तों आज हम आप अपना हौसला बनाए रखिए, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। तो दोस्तों कराते हैं आज के मोस्ट एमसीक्यू क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन आपके हैं, जो अंगारा वोल होती है यानी कि अंगोरा ऊन किससे प्राप्त होती है? अंगोरा ऊन किससे प्राप्त होती है? शाबाश बताइए। रैबिट से, भेड़ से, फोक्स से, गोट, बकरी से। बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, शाबाश। आज हम बताएंगे इसको, ये किससे प्राप्त होती है और कहाँ कहाँ मिलती है। देखिए इसका राइट आंसर दीजिए, कमेंट में आप आंसर दीजिए फटाफट। अंगोरा ऊन किससे प्राप्त होती है? तो देखिए बच्चों अंगोरा ऊन, इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका राइट आंसर रैबिट आएगा। ये खरगोश से प्राप्त होती है। देखिए यह कहाँ पर मिलती है? यह उत्तराखंड में, एचपी हिमाचल प्रदेश में और पहाड़ी पहाड़ी जो क्षेत्र होते हैं हमारे उनमें पाई जाती है। इस ये खरगोश की नस्ल है अंगोरा, तो ये उससे प्राप्त होती है अंगोरा। अब क्वेश्चन आ गया होगा आपको समझ, समझ में, अंगोरा ऊन किस से प्राप्त होती है? तो इसका राइट आंसर आएगा खरगोश। आप अपने माइंड में क्वेश्चन डाल लीजिए और कहाँ पर, उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में और पहाड़ी क्षेत्रों में। देख लीजिए बच्चों, इसका राइट आंसर ए आएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, कमेंट में आंसर देते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, पटेला एंड टीबिया, पटेला यानी कि जानविका एंड पिंडली की हड्डी निम्नलिखित में से किस में पाई जाती है? बताइए। पटेला और टीबिया किस में पाई जाती है? शाबाश। हाथ में, बैकबोन में, लेग्स में और स्टोमच में। देखिए बच्चे, जो हमारा स्केलेटन सिस्टम होता है वो दो प्रकार का होता है, एक्सियल यानी कि अक्षीय और अपेंडिकुलर यानी उपांगीय। ठीक है, अक्षीय में आती हैं हमारी कितनी हड्डियां आती है भाई?
शाबाश बताइए, अस्सी हड्डियां आती हैं, ठीक है। और एक सौ छब्बीस हड्डियां किस में आती है? अपेंडिकुलर उपांगीय में। तो जो अपेंडिकुलर होता है वो तीन प्रकार का होता है, एक को बोलते हैं अग्रपाद, पश्चपाद और ग्रिडल्स, मेखलाएं। जो उपांगी कंकाल तंत्र होता है वो तीन प्रकार का होता है, इंग्लिश में बोलते हैं फोर लिम्ब, हिंड लिम्ब और ग्रिडल्स, ठीक है। जो उपांगी होता है उसमें होता है अग्रपाद, अग्रपाद फोर लिम्ब बोलते हैं, अगर यानी कि हाथ की हड्डी, हाथ में साठ हड्डी होती है, तो दो पाद हो गए ना, एक अग्रपाद हो गया, अग्रपाद मतलब फोर लिम्ब, दो लिम्ब होते हैं, तो एक लिम्ब में पूछे तो तीस आएगा राइट आंसर। देखिए पैर की हड्डी, पैर में कितनी होती है? साठ होती है, और गिडल्स कितनी होती है? छः होती है। गिडल्स होती है मेखलाएं। कई बार पूछ लेता है ना भाई ब्यूटी बोन कौन सी है, मानव शरीर की ब्यूटी बोन बताओ, कैल्विकल, ठीक है ना, जो कंधे के पास होती है। तो देखिए इसने क्या पूछा है, जन जानविका और पिडली की हड्डी निम्नलिखित में से किस में पाई जाती है? तो देखिए किस में पाई जाती है जी, इसका राइट आंसर बी आए, सी आएगा। क्या आएगा राइट आंसर? सी आएगा। सी में क्या आएगा? पैर की हड्डी, ठीक है। देखिए फीमर में, देखिए फीमर में कितनी हड्डियां होती हैं? जांग में दो हड्डियां होती हैं क्योंकि दो ही जांग है। घुटनों में कितनी होती है? दो होती हैं। तो पटेला में कितनी हड्डी होती है? दो होती हैं। टीबिया फिबुला में चार हड्डी होती हैं। टार्सलस होता है टकना, टकना में चौदह और तलवे होते हैं। मेटाटार्सल्स उसमें दस होती हैं और फेलेंजेस होती है उंगलियां, उसमें होती है अट्ठाईस हड्डियां। ऐसे ही मैं हाथ में बता दूं आपको, ह्यूमरस में दो, रेडियो अल्ना चार, कार्सलस होती है कलाइयाँ उसमें सोलह और मेटाकार मेटाकार्पल्स मेटाकार्पल्स होती है हथेली। कई बार पूछ लेता हथेली में कितनी हड्डी, तो दस हड्डियां होती हैं। और फेलेंजेस होता है उंगलियां। तो ध्यान रखना, कई बार पूछ लेता है मनुष्य के कंकाल तंत्र में सबसे ज्यादा हड्डी किस अंग में पाई जाती है, तो उंगलियों में पाई जाती है जी। अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन छप्पन हड्डियां पाई जाती हैं, ठीक है। ब्यूटी बोन कौन सी हो गई? कैल्विकल हो गई, कॉलर बोन भी इसे ही बोलते हैं। चलो आगे देखते हैं बच्चों, क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से पढ़िए। ये क्या है? अतिक्रम अतिक्रमणकारी जीवाणुओं को मारने के लिए जो डब्ल्यूबीसी द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली गैस। देखिए जो डब्ल्यूबीसी होती है, व्हाइट ब्लड सेल्स बोल देते हैं, व्हाइट डब्ल्यूबीसी कौन सी गैस का प्रयोग करती है अतिक्रमणकारी जीवाणुओं को मारने के लिए, ठीक है। तो क्या रहा है इसका बताइए, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन और क्लोरीन। आप राइट आंसर दीजिए बच्चों, शाबाश। क्या आएगा इसका राइट आंसर? अतिक्रमणकारी जीवाणुओं को मारने के लिए डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी मैंने बताया था कितने प्रकार की होती है, पांच प्रकार की होती है, शाबाश। तो डब्ल्यूबीसी क्या करती है? वो क्लोरीन का प्रयोग करती है। किसका प्रयोग करती है बच्चों? क्लोरीन का। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका राइट आंसर बच्चों क्या आएगा आपके सामने? डी आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा लेवल का क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट देखिए, शाबाश बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, द गैस यूज फॉर, किसमें जो होते ना मौसम यानी कि वेदर बैलून्स, मौसम गुब्बारों को भरने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? शाबाश, मौसम गुब्बारों में भरने के लिए किस का, किस गैस का उपयोग करते हैं? शाबाश बच्चों, राइट आंसर दीजिए। हीलियम, हाइड्रोजन, वायु और नाइट्रोजन। कमेंट में फटाफट आंसर दीजिए आप लोग। तो बच्चों इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका राइट आंसर ए आएगा, हीलियम गैस का उपयोग किया जाता है। ठीक है, मैं आपको बता दूं, गोताखोर होते हैं, होते हैं ना, जो पानी में जाते हैं, गोताखोर हो गया, दमा रोगी के इलाज में, ठीक है, अंतरिक्ष यात्री के सिलेंडर में हीलियम प्लस ऑक्सीजन गैस होती है बच्चों। और वर्तमान में वायुयान के टायरों में हीलियम नहीं भरी जाती, नाइट्रोजन भरी जाती है। अगर यहाँ पर आता ना वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है, तो उसका राइट आंसर नाइट्रोजन आता बच्चों। ठीक है, हीलियम मत कर देना। अगर हीलियम और नाइट्रोजन दोनों ऑप्शन में हो तो नाइट्रोजन करना, अगर एक ऑप्शन में हो तो जैसे हीलियम ऑप्शन में तो हीलियम ही करना है। अगर कोई आपसे पूछे हीलियम गैस की खोज किसने की, तो लोकेयर साहब ने की थी अठारह सौ अड़सठ में, जेनसन, जेनसन और लोकेयर ने की थी। ठीक है, आप बता जी, बता, बता सकते हो। और नाइट्रोजन गैस की खोज किसने की थी बताइए बच्चों, शाबाश। नाइट्रोजन गैस की खोज कमेंट में बताइए। तो नाइट्रोजन की खोज डेनियल रदरफोर्ड ने सत्रह सौ बहत्तर में की थी। चलो नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, शाबाश, बहुत अच्छे क्वेश्चन है। ये बताइए, जो आयोडीन टेबल साल्ट है, what is the iodine table salt? Iodine युक्त टेबल नमक क्या है बताइए। एक एलिमेंट, एक कंपाउंड है, एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, एक होमोजीनियस मिक्सचर है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, हर लेवल में आता है। शाबाश। तो मैं आज आपको क्लियर कर दूं, जो मिक्सचर होता है वो टू टाइप्स होते हैं, एक तो होमोजीनियस, एक होता है हेट्रोजीनियस। होमोजीनियस को बोलते हैं समांग मिश्रण और हेट्रोजीनियस को बोलते हैं विसमांग मिश्रण। ठीक है, मैं आपको बता देता हूं, आप सुनते रहिए, नोट्स बनाते रहिए बच्चों। जो होमोजीनियस होते हैं, ठीक है, ये क्या होते हैं, जो मिक्सचर के कंपाउंड एक दूसरे में पूरी तरह घुल जाए, जैसे विलियन होता है ना जो सॉल्यूशन, उनको, उनको आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो तो बताइए। शाबाश। शुगर प्लस वाटर घुल गया, वाटर प्लस अल्कोहल, भाई पानी में दारू घुल गई, और वाटर प्लस एयर, तो होमोजीनियस हो गए। विसमांग मिश्रण क्या होते हैं, हेट्रोजीनियस क्या होते हैं, जब मिश्रण जो एक दूसरे में डिस्टोल मतलब डिसोल्व ना हो, मतलब अच्छी तरह न घुले और उन्हें आइडेंटिफाई आसान, इजीली आइडेंटिफाई किया जा सकता हो। जैसे पानी में तेल डाल दो, ठीक है ना, तो वाटर प्लस ऑयल हो गया, वाटर प्लस मिट्टी, पानी में मिट्टी डाल दो, ठीक है, और साल्ट प्लस शुगर। तो टेबल युक्त, इसने पूछा है आयोडीन युक्त टेबल नमक क्या है, तो बताइए शाबाश बच्चों। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चों बताइए, इसका सी आएगा भाई। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस कार्बनिक यौगिक की फलीय सुगंध होती है? जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है ना, जो जिसकी फ्रूटी स्माइल होती है, has fruity smell, organic compounds has fruity smell, निम्नलिखित में से किस कार्बनिक यौगिक की फूलीय सुगंध होती है बताइए? अल्कोहल, एल्डिहाइड, एस्टर और ईथर। शाबाश, राइट आंसर दीजिए बच्चों। तो बच्चों बताइए, फलीय सुगंध होती है, यानी कि ध्यान रखना, कई बार पूछ लेता है इत्र, इत्र किससे बनाया जाता है? अगर इत्र पूछ ले तो आपसे सेंट, ठीक है ना, तो इत्र का राइट आंसर क्या आएगा? सी आएगा। तो इसका भी राइट आंसर क्या आएगा बच्चों? सी आएगा, ठीक है। इससे इत्र बनाया जाता है एस्टर से। ये एस्टर है ना जो कार्बोक्सिलिक अम्ल और अल्कोहल की क्रिया से बनाए जाते हैं, ठीक है। ये, ये केमिकल कंपाउंड होते हैं जो अम्ल और ऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं ना, कार्बनिक और अकार्बनिक से, से उत्पन्न होते हैं। और इनमें क्या होता है कि हाइड्रोक्लोरिक समूह होता है और एक अल्कली, तो इसमें ज़्यादा वो नहीं है। एस्टर क्वेश्चन पूछा ना, इत्र किससे बनाए जाते हैं? इत्र किससे बनाया जाता है? एस्टर से बनाया जाता है बच्चों, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? सी आएगा। फलीय सुगंध किसमें होती है? एस्टर में होती है। बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट देखिए, ये तो आप कर दोगे। किस सामग्री का उपयोग विद्युत उटरी की कुंडली बनाने में किया जाता है? राइट आंसर दीजिए, शाबाश, कमेंट करते रहिए, शाबाश, आंसर देते रहिए बच्चों अपना, शाबाश। किस में किया जाता है बताओ? इसका राइट आंसर नॉर्मल क्वेश्चन है ये तो। हीटर की कुंडली किसकी बनी होती है बच्चों? नाइक्रोम की बनी होती है। ये देखिए, साबुन उद्योग में उद्योग द्वारा प्राप्त उत्पाद है, ठीक है भाई, जो बाई प्रोडक्ट होते हैं ना भाई, उसके लिए पूछा है सोप इंडस्ट्री में। कास्टिक सोडा, ग्लिसरॉल, नेफ्थलीन और कास्टिक पोटास। आप बताइए बच्चों, शाबाश, क्या आएगा इसका? तो बताइए, आंसर दीजिए, शाबाश, राइट आंसर आएगा इसका ग्लिसरॉल। इसमें कई बच्चे कास्टिक सोडा बताएंगे, कास्टिक पोटास बताते हैं या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के ओएच बताते हैं। तो बच्चों ध्यान से सुनिए, कुछ नहीं है, जो कास्टिक सोडा होता है ना, जो हार्ड साबुन होती है, उसके निर्माण में हम कास्टिक सोडे का उपयोग करते हैं, यानी कि एन ए ओ एच का, सोडियम हाइड्रोक्साइड का। और जो सॉफ्ट साबुन होती है उसमें पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग करते हैं, के ओ एच का। अब सुनिए बच्चों, तो इसमें उपोदात पूछा है, यानी कि जो साबुन के उद्योग में जो प्राप्त होता है ना, उसके बाद पूछा ये, तो क्या आएगा इसका? ग्लिसरॉल आएगा। इसका राइट क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए आप, तुक्के मत मारना, ऐसे में देखे हुए कास्टिक सोडा लगा दीजिए, नहीं ऐसे नहीं होता। आप क्वेश्चन देखिए, बाय प्रोडक्ट पूछा है। हाँ भाई, सेब का स्वाद मुख्य रूप से निम्न में से किसके कारण आता है? आप एप्पल खाते हो तो आपको बताते नहीं भाई ये वहाँ के एप्पल है, ये वहाँ के एप्पल है, तो उनमें किसके कारण का स्वा, इसका स्वाद आएगा?
शाबाश। एप्पल का स्वाद किसके कारण आता है? कोई भी बच्चा बताइए, ठीक है ना। अलग अलग सेब में अलग अलग स्वाद आते हैं, पैसों के हिसाब से भी टेस्ट आता है, जिसका उसके हिसाब से आते हैं ना भाई, ये वो वो सेब है, ये वो सेब है। बताइए शाबाश। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका राइट आंसर बच्चों आएगा सी आएगा, एथेनॉल के कारण आता है। ठीक है, कई बार पूछ लेता है सेब का मुख्य स्वाद, और सेब में कौन सा अम्ल होता है, सबको पता है, मैलिक अम्ल होता है, मैलिक एसिड होता है एप्पल में। कई बार पूछ लेता है एप्पल में कौन सा एसिड होता है जी, मैलिक अम्ल होता है सेब में। और सेब में काटते हम लाल रंग हो जाता है ना लो ऑक्साइड के कारण, हवा में आते ही। चलो नेक्स्ट देखिए बच्चों, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप लैंग्वेज समझ लीजिए क्वेश्चन की, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, आप लैंग्वेज समझ लोगे तो चाहे इजी क्वेश्चन तो वैसे ही आपको याद है। अब सेब में पूछ ले, मैं सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है, आप कर भी दोगे, लेकिन ये पूछा है कि सेब में, सेब का एप्पल का स्वाद पूछ लिया इसने, टेस्ट पूछा है, तो किसके कारण? एथेनॉल के कारण। नेक्स्ट देखिए, जब फार्मेल्डिहाइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को गर्म किया जाता है तो हमें क्या प्राप्त होता है बताइए? एसिटिलीन, मिथाइल अल्कोहल, मीथेन और एथिल फॉर्मेट। बताइए बच्चों क्या प्राप्त होता है हमें, कमेंट में राइट आंसर दीजिए। ये हर लेवल के क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल इजी लेवल कराएंगे। शाबाश। और केमिस्ट्री के हैं, रसायन विज्ञान के हैं ये। शाबाश। जहरीली मिथा, इसका राइट आंसर मिथाइल अल्कोहल आएगा, बता दिया। और जहरीली शराब किसकी बनती है? सी आएगा इसका। मिथाइल अल्कोहल, जो जहरीली शराब होती है उससे मिथाइल अल्कोहल से बनती है, वो ध्यान रखना। नेक्स्ट देखिए आप लोग, प्लास्टिक के बर्तनों को बनाने के लिए किस पॉलीमर का इस्तेमाल किया जाता है भाई? डेक्रोन, नाइलॉन, बैकेलाइट, मेलामाइन। शाबाश, कमेंट में आंसर दीजिए। जो प्लास्टिक के बर्तन होते हैं उनको बनाने में हम किसका उपयोग करते हैं? वेरी गुड बच्चों, आंसर दीजिए अपना अपना। शाबाश, बहुत अच्छे। तो क्या आएगा शाबाश बताइए? इसका राइट आंसर डी आएगा बच्चों, मेलामाइन। ठीक है, क्या होता है मेलामाइन? जो फॉर्मेल्डिहाइड, इसका बहुलकीकरण के रूप में जाना जाता है, पॉलीमराइजेशन के रूप में। यह एक कठोर थर्मोप्लास्टिक होता है। प्लास्टिक के बर्तन, खाने के बर्तन, सजावट, जो सजावटी टाइल्स होती हैं और व्हाइट बोर्ड्स होते हैं, उसका बनाने में मेलामाइन का प्रयोग किया जाता है। बच्चों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, प्लास्टिक के बर्तनों को बनाने के लिए किस पॉलीमर का प्रयोग किया जाता है, किस बहुलक का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? मेलामाइन।
देखिए डेक्रोन, डेक्रोन क्या होता है, जो टेरिडोपैथोलाइड क्लोराइड का उसका बहुलिक होता है भाई, जो कई बार पूछ लेता है। जो टेप्थ्रिलिक एसिड है, सॉरी जो डेक्रोन होता है वो होता है टेप्थ्रिक अम्ल और इथाइलिक ग्लाइकोल का इसका बहुलीकरण होता है। ये कपड़े बनाने में, रस्सी बनाने में किया जाता है इसका उपयोग डेक्रोन का, ठीक है। नाइलॉन का तो आपको पता है, नेट बनाने में, रस्सी बनाने में, जो आप ब्रुश करते हो ना सुबह कोलगेट लगा के, कई बार देखना वो आप करते रहते हो तो उसमें वो जो ब्रुश होती है वो नाइलॉन की होती है बच्चों। और पैरासूट किसके बने होते हैं, नाइलॉन के बने होते हैं, ध्यान रखना। और एक और होता है nylon six double six, sixty six होता है, नाइलॉन सिक्सटी सिक्स भी होता है, वो क्वालिटी में थोड़ा कम होता है, प्रयोग यही होते हैं। कई बार देखना एक ब्रुश आती है दस रुपए की, बीस रुपए की, एक आती है पचास रुपए की, यानी कि साठ रुपए की। तो जो दस बीस रुपए वाली ब्रुश है आप करते करते उस ब्रुश के बाल देखना आपके मुंह में आ जाते हैं, ब्रुश की बाल बात कर रहा हूं मैं, तो वो कहता है वो हल्का नाइलॉन होता है, होता नाइलॉन ही है, ठीक है। नाइलॉन सिक्सटी सिक्स और नाइलॉन में यही अंतर है, ठीक है। एक होता है बैकेलाइट, बैकेलाइट का उपयोग तो आपको पता ही है कितना ईजी है, इलेक्ट्रिक स्विच बनाने में, बर्तनों के हैंडल बनाने में, रेडियो टीवी के कैबिनेट बनाने में, जो कंगा आता है ना कंगा, कंगा बनाने में, ये किसका, किसका प्रयोग किया जाता है बच्चों, बैकेलाइट का किया जाता है, राइट। अगला, अगला देखिए, पूरे चैप्टर क्लियर हो रहे हैं, आप लिखते रहिए, शाबाश, इससे बाहर कुछ नहीं आना जाना, आप चाहे कहीं भी चले जाओ। देखिए हम कम समय में बाधा ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट देंगे आपको। इसने पूछा है जो पीरियोडिक टेबल है, आवर्त सारणी है, उसमें इसने क्या पूछा है, पीरियडों की संख्या पूछी है, ठीक है। मतलब जो जिन बच्चों को नहीं पता उसने ये पूछा है, ए, ऐसे नहीं होते एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, ये तो आवर्त हो गए, ठीक है। और एक होता है ये वाला वर्ग, अगर वर्ग पूछे तो ये अठारह होते हैं बच्चों, ऐसे ऐसे करके देख लेना आप, ठीक है। तो आवर्त कितने होते हैं, सात होते हैं, ठीक है। आधुनिक आवर्त सारणी की खोज किसने की, कमेंट में बताइए। और अष्टक नियम किसने दिया, शाबाश, अष्टक का नियम किसने दिया, वेरी गुड बच्चों, अष्टक नियम दिया था न्यूलैंड ने। और आधुनिक मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की खोज की उन्नीस सौ तेरह में हेनरी मोजले ने। और इसने जो पर इसमें एटॉमिक सारणी को किसके आधार पर सजाया भाई, एटॉमिक नंबर या एटॉमिक वेट, यानी कि परमाणु संख्या या परमाणु द्रव्यमान। तो ध्यान रखना ये क्वेश्चन भी आता है कि जो आधुनिक सारणी है उसको इन्होंने किसके आधार पर सजाया, परमाणु संख्या के आधार पर, एटॉमिक नंबर के आधार पर। मैं फिर से बोल रहा हूं, ये क्वेश्चन देख लीजिए, सुन लीजिए आप लोग।
आधुनिक आवर्त सारणी को परमाणु संख्या के आधार पर खोजा गया। और जो पहली आवर्त सारणी थी ना, जो मेंडलीफ ने दी थी अठारह सौ उनहत्तर में, 1869 में, उस उन्होंने क्या किया, उन्होंने परमाणु भार यानी कि एटॉमिक मास के आधार पर सजाया। जो मैं बोल रहा हूं आप माइंड में डाल लीजिए क्वेश्चन को, इससे बाहर कुछ नहीं आना। तो इसका राइट आंसर डी आएगा बच्चों। नेक्स्ट देखिए, देखिए वनस्पति तेल में, तेल से डालडा, डालडा, डालडा या वनस्पति घी के निर्माण की प्रक्रिया में प्रयोग किया जाता है। बताइए, जब हम वनस्पति तेल से, यानी कि कोई तेल ले लो आप, ठीक है, तेल से हम डालडा घी बनाते हैं, आता है ना डालडा घी, पनघट, मुरली, स्कूटर, सपना, ये सब आते हैं, ये डालडा घी आते हैं, ठीक है, ध्रुव वगैरह बहुत से आते हैं। तो वो किस विधि के द्वारा तैयार किया जाता है, तो वो उसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चों बताइए। जलीय संचय, ऑक्सीडेशन, ओजोनिलेशन, लेजिस या हाइड्रोजनीकरण। कमेंट में बताइए, बहुत इजी क्वेश्चन है। और साथ साथ बताइए किस धातु का प्रयोग किया जाता है भाई, वनस्पति तेल से डालडा घी बनाने के लिए किस मेटल का प्रयोग किया जाता है। बहुत अच्छे, शाबाश बच्चों, कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है, शाबाश। कमेंट में आंसर दीजिए बच्चों। हम आपको इतना बता रहे हैं, क्वेश्चन पे इतनी बात बता रहे हैं और सारा एग्जाम से रिलेटिव है, फालतू कुछ है ही नहीं। क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो लाइक कीजिए। देखो कहने से ही लाइक होंगे, वैसे लाइक का ऑप्शन दिखता रहता है तब भी लाइक नहीं करते। चलो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और पढ़ने वाले बच्चों को हमारे साथ जोड़िए, हमारी सुपर क्विज में पार्टिसिपेट करते रहें। सुपर क्विज से ही आपको इतना बेनिफिट मिलेगा, पूरा चैप्टर 10 मिनट में क्लियर हो जाएगा। चलो देखते हैं, वनस्पति तेल से तो हाइड्रोजनीकरण, और मैंने क्वेश्चन पूछा है कौन सी मेटल पूछे तो निकिल, ध्यान रखना अपने जहन में डाल लेना कौन सी मेटल किस धातु के साथ क्रिया की जाती है, एनआई, निकिल से। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन देखिए, हाँ रिस्प्रिन का उपयोग, डिस्प्रिन नहीं है बच्चों का दिया डिस दिखे आपको, रिस्प्रिन का उपयोग किस में किया जाता है, शाबाश। बस इसने यही पूछा है, इसने ये नहीं दिया ये क्या है, तो आपको बताना है रिस्प्रिन का उपयोग किस में किया जाता है, बताइए। रिड्यूस हाई ब्लड प्रेशर यानी कि उच्च रक्तदाब को कम करने में, increase blood pressure when it is low, जब कम ब्लड प्रेशर हो, ठीक है, जो दर्द कम करने के लिए, आर्थराइटिस के लिए, बताइए शाबाश, कमेंट में आंसर दीजिए।
और अब मैं आपको और मुझे ये भी बताइए, ब्लड प्रेशर की खोज किसने की और किस जानवर में की? पूरी डिटेल समझा दूंगा ब्लड प्रेशर की और कैसे होता है ब्लड प्रेशर, शाबाश बताइए। तो देखिए ब्लड प्रेशर की खोज 1736 में, 1736 में हेल्स नामक वैज्ञानिक ने की। फिर सुन लीजिए, ब्लड प्रेशर की खोज यानी कि रक्तदाब, ब्लड प्रेशर को क्या बोलते हैं जी? रक्तदाब बोलते हैं। तो इसकी खोज 1736 में हेल्स नामक वैज्ञानिक ने की। इन्होंने पूछा किस जानवर में की, कमेंट में बताइए। शाबाश, फटाफट चलना चाहिए। देखो मैं फटाफट बोल रहा हूं तो आप भी बोलो ना, आप भी फटाफट अपना हाथ चलाओ। वैसे तो बहुत जल्दी चल जाते हैं आपके हाथ। शाबाश, किस जानवर में की? बंदर मत करना, बंदर तो आर एस फैक्टर आएगा बच्चों। आर एस फैक्टर रिसस नामक बंदर में की थी आर एस फैक्टर की, जिससे हमारा blood blood group plus minus होता है ना वो। तो इस ये ये खोज किसने की? हॉर्स में, घोड़े में की गई थी एक हॉर्स, ठीक है। हाँ तो इसने पूछा है, अब पूरी बात सुन लीजिए। बीपी को हम किससे मापते हैं? शाबाश, कमेंट में बताइए बीपी को हम किससे मापते हैं? तो स्फिग्मोमैनोमीटर से मापते हैं। कई बार होता है स्वस्थ मनुष्य का बीपी पूछा जाता है, कितना होता है? 120 एम एम एच जी से अस्सी एम एम एच जी तक। ध्यान रखना, कई बार पूछ लेता है स्वस्थ मनुष्य का बीपी। ऑप्शन में पूरा ध्यान से सुनना, एम एम मिलीमीटर एच जी मतलब पारा, एक एग्जाम में पूछा था पारा क्या होता है, या बीपी मापक यंत्र में एच जी का मतलब बताओ, तो क्या बताओगे आप? पारा बताओगे, ठीक है। अब देखिए एक बार एक क्वेश्चन में एक बार एक चीज और पूछी गई, ये पूछा गया था, कई बार होता है ना हाइपरटेंशन, एक होता है हाइपोटेंशन। बच्चों सुनना, हाइपरटेंशन और हाइपोटेंशन बताइए क्या होता है हाइपरटेंशन और क्या होता है हाइपोटेंशन, बताइए। हाइपरटेंशन और एक होता है हाइपोटेंशन। देखिए हाइपर मतलब ऊपर, ऊपर मतलब उच्च रक्तदाब, तो उच्च रक्तदाब के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? हाइपरटेंशन का। कई बार नहीं कहते यार भाई क्यों हाइपर हो रहा है तू, हिंदी वाले क्या बोल देते हैं, भाई क्यों गुस्सा हो रहा है, क्यों इतना उछल रहा है, ऐसे बोलते हैं ना, भाई क्यों आग बबूला हो रहा है, थोड़ा आराम से रहे। लेकिन ये एग्जाम में नहीं आता, ऑप्शन में ऐसे आएगा हाइपरटेंशन का मतलब बताओ, भाई क्यों उछल रहा है, ऐसा ऐसा नहीं आता। वो आएगा कि हाइपरटेंशन शब्दावली का मतलब बताओ, तो क्या आएगा? हाइपरटेंशन मतलब उच्च रक्तदाब, जिनका बीपी 140 से 90 एम एम एच जी हो जाए उनको, उसको बोलते हैं हाइपरटेंशन। एक होता है हाइपोटेंशन, हाइपो मतलब लो बीपी, जिनका बीपी 90 से 60 एम एम एच जी के पास एम एम एच जी हो जाता है 90 से 60, उसको बोलते हैं हाइपोटेंशन, यानी कि निम्न रक्तदाब, ठीक है। और वृद्धावस्था में कई बार पूछा पूछा जाता है वृद्धावस्था में बीपी क्या हो जाता है भाई, बताइए शाबाश। वृद्धावस्था में जितने भी बूढ़े हैं, देख लें आपके घर में हैं जितने भी बुजुर्ग हैं, बाबा है, दादू दादी है, सास है, ससुर है, तो देखना आप कितना ही काम कर लो तब भी आपको सुनने को मिलेगा, फिर नहीं कहते यार मैं तो इतना काम करता हूँ, हमारे बूढ़ा बूढ़ी देखो चुप ही नहीं रहते, सारे दिन बोलते रहते हैं, होता है। कोई बहुत सारे दिन काम कर ले फिर सासू जब भी बैठ बैठ करती रहे है, होता है ना भाई, मेरी सासू यार मुझे पूरे दिन सुनाती रहती है, यार मेरा बाबा मुझे पूरे दिन सुनाता रहता है। क्यों? क्योंकि उनका ये है ना वृद्धावस्था में बीपी काम, ये बीपी है ना हाई रहता है। जो बीपी को किस ग्रंथि से कंट्रोल करते हैं? एड्रिनल ग्रंथि से, अधिवक्रक ग्रंथि से। कई बार पूछता है बीपी मापक ग्लैंड्स बताओ, ग्रंथि बताओ, अधिवक्रक एड्रिनल। और बीपी होता कैसे है बच्चों? मानव शरीर में रक्त के बहते समय जो ब्लड वेसल्स होती है ना, ठीक है, उनमें जब मानव शरीर में रक्त के बहते समय जो आर्टरीज होती है, धमनियां, धमनियों पर पड़ने वाले दाब को रक्त दाब कहते हैं। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, मानव शरीर में रक्त के बहते समय धमनियों पर पड़ने वाले दाब को रक्त दाब कहते हैं। सारा क्लियर करा दिया। तो इसका अब देखो, जिसका बीपी ज्यादा हो जाता है तो उच्च रक्त दाब को कम करता है, कौन करता है? रिस्प्रिन। इसका राइट आंसर क्या आएगा? ए आएगा। और बीपी को कम बीपी को नियंत्रण करने के लिए हम किस धातु का प्रयोग करते हैं बच्चों? कई बार पूछ लेता है बीपी को नियंत्रण करने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है, तो उसका राइट आंसर क्या आएगा कि सोडियम। कहते हैं अरे नमक पिला दो इसको, बोलते ना, तो सोडियम लो बीपी को उठाने के लिए, तो कंट्रोल में आ जाए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सारे क्वेश्चन बता दिए, आप वीडियो को डबल दो बार देख लेना, सारे क्लियर हो जाएंगे। पूरा चैप्टर करा दिया, आज मिक्स चल रहा है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो सभी मिक्स है। केमिस्ट्री के क्वेश्चन थोड़े टफ हैं, आप वीडियो को दो बार देखना, बहुत ईजी हो जाएंगे। और यही एग्जाम में आते हैं भाई, इजी कराने, ज़्यादा इजी कराने का कोई मतलब है ही नहीं। ये देखो, एक व्यक्ति के लिए आवश्यक शुद्ध वायु की मात्रा कितनी होती है बताइए। एक व्यक्ति होता है उसके लिए 20 मिनट में, प्रत्येक 20 मिनट में 100 क्यूबिक फीट वायु, शाबाश, 20 सेकंड के लिए 1000 क्यूबिक, सॉरी 1000 है, 1000 क्यूबिक वन वायु, प्रत्येक 10 मिनट के लिए 10,000 फीट क्यूबिक वायु और 10 सेकंड के लिए 1000 क्यूबिक फीट वायु। शाबाश, राइट आंसर दीजिए। एक व्यक्ति के लिए आवश्यक शुद्ध वायु, वायु की मात्रा जो रिक्वायर्ड फॉर्म ऑफ मैन, शाबाश, fresh air, quantity of fresh air required for a man is, तो राइट आंसर क्या आएगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो क्या आएगा इसका राइट आंसर? ए आएगा बच्चों, ये आएगा ए वाला, यानी कि हर 20 मिनट में 1000 क्यूबिक फीट वायु चाहिए। देख लीजिए इसको, आराम से देख लीजिए। चलो नेक्स्ट देखते हैं। शाबाश, क्यूरी बिंदु वह ताप जिस पर, बताइए भाई, क्यूरी बिंदु वह ताप जिस पर पदार्थ की रेडियोधर्मिता बन जाता है, एक धातु चुंबकीय गुण खो देता है, मेटल जो लॉस ऑफ मैग्नेटिक जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो लॉस कर देती है, या फिर ए मेटल लॉस ऑफ जो कंडक्टिविटी होती है वो लॉस कर देती है, जो ट्रांसम्यूशन ऑफ मेटल अक्रॉस, बताइए क्या होता है भाई? सोच समझ के आंसर दीजिए, कोई जल्दी नहीं है।
शाबाश, सोच समझ के आंसर दीजिए। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ के, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ोगे, कई पॉइंटों में रह जाते हैं, क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ते, ठीक है ना, फिर पूरी साल चली जाती है, दो दो साल तक वैकेंसी नहीं आती, तो क्या आएगा? तो कई बच्चे कई तो बताएंगे पदार्थ रेडियोधर्मिता बन जाता है, नहीं। देखो क्यूरी ताप क्या होता है, वह तापमान जिसके बाद कोई चुंबक अपना मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज खो खोने लगता है, समझ गए ना। यानी कि कोई वस्तु है, जैसे ये है लोहा है, लोहे को हम दो सौ सात सौ अस्सी, दो सौ नहीं सात सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस पर हम गर्म करेंगे ना, तो वो क्यूरी ताप बन जाएगा और लोहा में चुंबकत्व का गुण नहीं रहेगा। फिर होता है निकिल, निकिल निकिल का होता है तीन सौ अठावन, थ्री फाइव एट, ठीक है, डिग्री सेल्सियस पर हम गर्म करेंगे वो भी अपना चुंबकत्व का गुण खो देगा। और एक होता है कोबाल्ट, यानी कि बारह ग्यारह सौ इक्कीस डिग्री सेल्सियस पर हम कोबाल्ट को गर्म करेंगे तो वो भी अपने चुंबकत्व का गुण खो देता है। तो क्यूरी बिंदु वह बिंदु है जिस पर एक धातु चुंबकीय गुण खो देती है, a metal loss of magnetic properties. तो इसका बच्चों राइट आंसर क्या आएगा? शाबाश, वेरी गुड बच्चों, राइट आंसर दीजिए। तो राइट आंसर इसका बी आएगा। आप हमसे जुड़े रहिए, बहुत से क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे आपके। देखना छोटी सी वीडियो में कितने क्वेश्चन आप लेके जाओगे और याद होंगे आपको। या मैं कह रहा हूं जो what change will happen to जो blow of ice and water keep it at a जो जीरो डिग्री सेल्सियस। बताइए, बर्फ तथा जल की एक कटोरी को पूर्णतः शून्य डिग्री सेल्सियस तापमान पर रखने पर क्या क्या परिवर्तन होंगे? बर्फ तथा जल की एक कटोरी को पूर्णतः शून्य डिग्री सेल्सियस तापमान पर रखेंगे तो क्या परिवर्तन हो जाएंगे बताइए। शाबाश, पूरी तरह पिघल जाएगी, बर्फ पूरी तरह पिघल जाएगी, बताइए शाबाश। दूसरा है संपूर्ण जल बर्फ बन जाएगा, या फिर no change will happen, only some ice will melt, कोई बदलाव नहीं होगा, या थोड़ी मात्रा में शाबाश बताइए शाबाश। और तैरती हुई बर्फ का जो बर्फ डूबी होती है उसका एक बटे दस भाग दिखाई देता है, और जब बर्फ तैरती रहती है तो उसका नौ बटे दस भाग। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका राइट आंसर सी आएगा बच्चों, नो चेंज will happen, यानी कि ए सी। बर्फ तथा जल की कटोरी को पूर्णतः शून्य डिग्री सेल्सियस तापमान पर रखेंगे तो क्या क्या परिवर्तन होंगे? तो नो चेंज, कोई परिवर्तन नहीं होगा। राइट आंसर क्या आएगा इसका? सी आएगा। नेक्स्ट देखिए आप लोग कितना इजी है, नॉइस ऑफ जो मेजर्ड इन, समझ गए ना, नॉइस यानी कि ध्वनि को मापा जाता है भाई, किससे? वाट से, रैम से, सेंटीग्रेड से, या फिर डेसिबल से। कितना इजी है, क्या आएगा?
डेसिबल से। और मुझे मुझे कमेंट में बताइए जो अपना जो पिच होता है, ठीक है ना, स्वर या तारता, वो किस पर निर्भर रहता है भाई? फ्रीक्वेंसी या एम्पलीट्यूड, यानी कि आयाम या आवृत्ति। शाबाश, कमेंट में बताइए। और ध्वनि का अध्ययन क्या कहलाता है? शाबाश। चलो नेक्स्ट देखते हैं। देखिए निम्न में से कौन सा खारा पानी का एक गुण नहीं है, यानी कि डी टू ओ का कोई गुण नहीं है। डी टू ओ की खोज किसने की? यूरेन की, यानी कि ड्यूर, यानी कि क्या बोलते हैं उसको, ड्यूटेरियम ऑक्साइड। शाबाश, का एक गुण नहीं है, गुण नहीं है, नहीं है, नहीं है पूछा है, फिर देख लो। यानी कि boiling point of heavy water is lower than that is the जो ऑर्डिनरी वाटर, यानी कि खारे पानी तथा क्वथनांक सामान्य पानी से क्वथनांक से कम होता है। ठीक है, खारे पानी का घनत्व सामान्य पानी से उच्च होता है, खारे पानी का गलनांक सामान्य पानी से अधिक होता है। तो इसका राइट आंसर ए आएगा बच्चों, खारे पानी का क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट सामान्य पानी के बॉइलिंग पॉइंट से कम होता है। ये भी ध्यान रखना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर, जो खारा पानी होता है वो उसका जो बीपी होता है बॉइलिंग पॉइंट, वो सामान्य पानी के जो बॉइलिंग पॉइंट है जो उबलता है उससे कम होता है। ठीक है, राइट आंसर क्या आएगा? ए आएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस किन तरल पदार्थों में सबसे कम घनत्व होता है बताओ, जिसकी लो डेंसिटी होती है। शाबाश, सबसे कम मीठा जल का, खारा पानी का, पेट्रोलियम का या फिर पारे का, इनमें से सबसे कम घनत्व किसका होता है? शाबाश, कमेंट में दीजिए। ONLYSUPERQUIZ यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही एग्जाम में आते हैं बच्चों। इजी भी हम करवा सकते हैं, इजी करवा के देख लेंगे आपको। देखिए तो इसका राइट आंसर है क्या आएगा बच्चों? सी आएगा, पेट्रोल। देखिए अगर पेट्रोल का जो घनत्व होता है वो 730 और 800 के बीच है ना, तो वो उच्च क्वालिटी का माना जाएगा, अच्छा माना जाता है। लेकिन उसका घनत्व 730 से कम और 800 से कम है तो वो लो क्वालिटी का, उसकी पेट्रोल अच्छा नहीं है। और जो डीजल होता है ना, डीजल बच्चों, डीजल का घनत्व 730 से 900 के बीच होता है। ठीक है, और पेट्रोल को किससे मापते हैं? ऑक्टेन से, ऑक्टेन नंबर से पढ़ाया था। और पेट्रोलियम किस विधि के द्वारा निकाला जाता है? शाबाश, कमेंट में बताइए। मैंने नेक्स्ट जो लास्ट वीडियो बताया बनाया था उसमें पूरी डिटेल बता रखी है। शाबाश। और जो एल्कोहल को किससे अलग करते हैं? पानी से। एल्कोहल को किस विधि के द्वारा अलग किया जाता है? दोनों कमेंट में आंसर दीजिए आप लोग। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। शाबाश।
किस पदार्थों का, तो बता दिया आपको। नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित में से किसे कोशिकीय ऊर्जा संयंत्र, फिर से देखिए थोड़ा ब्लर हो रहा था, चलो देखिए, निम्नलिखित में से किसी कोशिकीय ऊर्जा संयंत्र माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित रहता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया किसमें ऊपर अनुपस्थित रहता है भाई? लाल शैवाल में, हरित में, भूरे में। शाबाश। शैवालों का अध्ययन तो फाइकोलॉजी कहलाता है, बताया था मैंने, ठीक है। तो इस किस में रहता है? ये बैक्टीरिया में रहता है। किस में? बैक्टीरिया यानी कि जीवाणुओं में अनुपस्थित रहता है। तो जो माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने दिया? बेंडा ने। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की? अल्टमैन ने। माइटोकॉन्ड्रिया क्या काम करता है? जो कोशिका में श्वसन से संबंधित कार्य करता है। और कोई आपसे पूछे कि एटीपी का निर्माण क्या होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। और एटीपी क्या होती है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, और इसे ऊर्जा मुद्रा कहते हैं, ठीक है। कितनी एटीपी होती है हमारे शरीर में? कुल 38, जिसमें थर्टी, ट्वेंटी, थर्टी सिक्स यानी 36 एटीपी का निर्माण कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। पेड़ की आयु किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? बताइए। शाबाश, ये तो इजी क्वेश्चन है, अब भी नहीं बताओ तो नहीं बताओ भाई। पेड़ों की आयु किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? गिर्थ, हाइट, ग्रोथ रिंग्स, बताइए। जो जर्नल अपॉर्नेस होती है उसके द्वारा सामान्य रूप से। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? वार्षिक वलय, ए आएगा भाई, सहवर्धी वलय। तो इसका राइट आंसर ए नहीं, सॉरी सी आएगा इसका राइट आंसर, ये आएगा सहवर्धी वलय आएगा, ठीक है। वार्षिक वलय जो पेड़ों में होते हैं ना, ऐसे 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 जो रिंग होते हैं पेड़ों में, वो होते हैं वार्षिक वलय होते हैं। अब सुनिए आप लोग, तो पेड़ों की आयु किसके द्वारा? वार्षिक वलय, ठीक है। और एक वलय बराबर एक, एक वर्ष होता है। शाबाश बच्चों, क्वेश्चन समझ में आ रहे तो लाइक कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सुपर क्विज में आएंगे क्वेश्चन भी, आप पढ़ते रहिए, समझते रहिए क्वेश्चनों को। टेस्ट ट्यूब शिशुओं के मामले में बताइए, जो टेस्ट ट्यूब शिशु के जो होते हैं ना भाई, किसके कारण होते हैं, जो बेसिस होते हैं, बताइए। शाबाश, टेस्ट ट्यूब बेसिस बताइए। जो फर्टिलाइजेशन is the जो यूटरस होता है ना, यानी कि अंडे का गर्भाशय में निषेचन होना, नहीं। ऑप्शन नंबर बी देखिए, एक भ्रूण परखनली में अपना विकास पूरा करना। टेस्ट ट्यूब बेबी क्या होता है बताइए। शाबाश, अब कमेंट में आंसर दीजिए। शाबाश। तीसरा है जो भ्रूण को दो महीने के बाद गर्भाशय में रखा जाता है और अंडे को मां के शरीर से बाहर निषेचन, निषेचन किया जाता है भाई, जो फर्टिलाइज किया जाता है। राइट आंसर दीजिए बच्चों, शाबाश।
क्या आएगा इसका राइट आंसर आएगा बच्चों, भ्रूण को दो महीने के बाद गर्भाशय में रखा जाता है। इसका राइट आंसर क्या आएगा? सी आएगा बच्चों। नेक्स्ट देखिए, फ्लावर is a modified, बताइए पुष्प एक परिवर्तित होता है किसमें? लीफ में, स्टेम में, रूट में, शूट में यानी शाखा में, पत्ती, तना, जड़, शाखा। शाबाश, कमेंट में आंसर दीजिए बच्चों। ये हर लेवल के क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं बच्चों। पुष्प एक परिवर्तित होता है किसमें? पुष्प, राइट आंसर इसका डी आएगा, किसमें? शाखा में। किस पादप में फल भूमिगत होते हैं बताइए? जो फल होता है जो भूमि में उगेगा, ये तो आप बता ही दोगे, आलू, गाजर, मूंगफली, प्याज। जो अंडरग्राउंड होता है ना, फाउंड अंडरग्राउंड, बताइए, plant are found underground, fruit of this plant are found underground. किस पादप में फल भूमिगत होता है भाई? शाबाश, जो इस चीज की खेती करते हैं वो बता देंगे बहुत जल्दी। तो क्या आएगा राइट आंसर इसका? सी आएगा। नए खेती करते तब भी आप देख देखते होंगे मूंगफली। नेक्स्ट देखिए, वैश्विक तापन का संभावित परिणाम है, जो ज्यादा भड़क मत लो, नु देखो क्वेश्चन इंग्लिश में देख लो, वैश्विक तापन समझ में ना आ रहे तो जरूरी है कि आप हिंदी में ही देखा। ग्लोबल वार्मिंग तो आती होगी इंग्लिश। ग्लोबल वार्मिंग बताइए, समुद्र स्तर में वृद्धि, फसल प्रारूप में परिवर्तन, तटरेखा में परिवर्तन, उपयुक्त सभी। जब ग्लोबल वार्मिंग होगी तो इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चों? शाबाश, इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका डी आएगा, उपयुक्त सभी। और ग्लोबल वार्मिंग के लिए कमेंट में बताइए कौन सी गैस उत्तरदायी है? ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सी गैस, गैस उत्तरदायी है? कार्बन डाइऑक्साइड आएगा भाई। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस क्या आएगा? CO2। ठीक है, शाबाश बच्चों। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी से दूरस्थ वस्तुओं को देखने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला उपकरण, शाबाश बताइए। स्थलीय टेलीस्कोप, खगोलीय टेलीस्कोप, यौगिक दूर, दूर माइक्रोस्कोप, दूरदर्शी और साधारण दूरदर्शी। ठीक है भाई, स्पेस का नहीं पूछा इसने, पृथ्वी से पूछा है। अगर आपसे पूछे ना अंतरिक्ष का तो उसका क्या आएगा? उसका तो आएगा खगोलीय। अगर कोई आपसे पूछे ना इसका स्थलीय, पृथ्वी से दूर देखने के लिए, तो उसका आएगा ए आएगा इसका राइट आंसर, स्थलीय टेलीस्कोप।
नेक्स्ट देखिए, ये देखिए, अधिक ऊंचाई पर जाने पर पदार्थों का क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट, बताओ बच्चों, बढ़ता है, घटता है, वही रहता है, फिर बढ़ता है, फिर घटता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जब हम अधिक ऊंचाई पर जाते हैं तो जो तरल पदार्थों का क्वथनांक होता है वो क्या होता है? बढ़ेगा, घटेगा, वही रहेगा, फिर बढ़ेगा, फिर घटेगा। और मैंने पढ़ाया भी था, चावल है ना, चावल अधिक ऊंचाई पर क्यों नहीं पकते, ये भी और बताइए कमेंट में। शाबाश। तो क्या आएगा? ऊंचाई पर जाएंगे बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। चावल अधिक ऊंचाई पर क्यों नहीं पकते? क्योंकि उसका क्वथनांक कम होता है, बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। तो इसका क्या आएगा? अधिक ऊंचाई पर जाने पर तरल के क्वथनांक क्या होता है जी? घटता है। इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चों? इसका राइट आंसर डी बी आएगा, बी। ये देखिए बच्चों, पानी को कीटाणु रहित बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? शाबाश। किसका व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है? शाबाश, बताइए। शाबाश, बताइए किसका प्रयोग किया जाता है भाई? ब्लीचिंग पाउडर का, फिटकड़ी का, बोरेक्स चूर्ण का, सोडे का। शाबाश, किसका प्रयोग किया जाता है पानी को कीटाणु रहित बनाने के लिए निम्नलिखित में से? इसका क्या आएगा? इसका राइट आंसर ए आएगा, ब्लीचिंग पाउडर आएगा बच्चों। शाबाश। ONLYSUPERQUIZ यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये ऐसे एग्जाम में आते हैं। नेक्स्ट देखिए, फोटोग्राफी में निम्नलिखित में से किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? बताइए भाई, फोटोग्राफी के लिए किसका प्रयोग किया जाता है भाई? Aluminium hydroxide, silver bromide, potassium nitrate और सोडियम क्लोराइड। ये तो आप बता ही दोगे यार, फोटोग्राफी वाला तो बहुत बार क्वेश्चन आता है। ये कितना इजी क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में किसका प्रयोग करते हैं? शाबाश, वेरी गुड। कमेंट में फटाफट आंसर दीजिए। आज फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो सारी मिक्स है। इजी क्वेश्चन मैंने हटाई दी, इजी क्वेश्चन वैसे भी आपको याद हो जाते हैं। आप इस वीडियो को दो बार देख लोगे तो ये सारे ये भी क्वेश्चन याद हो जाएंगे। आपसे तो बार बार रक्त का पीएच मान पूछे तब तो अच्छा लगेगा, हाँ भाई क्या बात है, कितना अच्छा पढ़ा रहा है, कितना इजी क्वेश्चन पढ़ा रहा है। ये दुनिया का याद सी क्वेश्चन, रक्त का पीएच मान है, फलाना पीएच मान, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन पढ़ो जो तुम्हें नए आते हो। आने वाले क्वेश्चन तो दस बार याद कर लो, वो वैसा ही रहेगा। नए क्वेश्चन पढ़ो। फोटोग्राफी में निम्न में से किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? जिद पे अड़ोगे तभी सपने पूरे होंगे। तो इस, इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चों? बहुत इजी है, सिल्वर ब्रोमाइड। नेक्स्ट देखिए, कोहरे का निर्माण किसकी वजह से होता है? चलो ये बताओ, कोहरे में फोटोग्राफी के लिए किस किन तरंगों का प्रयोग करते हैं? शाबाश, किन वेव का प्रयोग करते हैं? शाबाश, इंग्लिश वाले वेव का बताएं। कोहरे में फोटोग्राफी के लिए किन तरंगों का प्रयोग करते हैं? शाबाश बच्चों, कमेंट में आंसर दीजिए।
या फिर आप इसका भी आंसर दीजिए एंड टू एंड। टीवी के रिमोट में कौन सी तरंगें होती हैं, कौन सी वेव होती हैं? कोहरे का निर्माण किसकी वजह से होता है? शाबाश, इसका राइट आंसर सुन लीजिए, इसका ए आएगा, जो गैसों का जो है ना डिस्पेरेज्ड ऑफ इन गैस, यानी कि परिक्षेपित ठोस हो जाता है। अब मैंने जो क्वेश्चन पूछा था कि कौन सी तरंगे कोहरे में फोटोग्राफी के लिए, क्या आंसर आएगा भाई? अवरक्त तरंगे, इंफ्रारेड आएगा। टीवी के रिमोट कंट्रोल में भी इंफ्रारेड होती है, अवरक्त तरंगे होती हैं। नेक्स्ट देखिए, एक प्रकाश विद्युत सेल, हाँ भाई प्रकाश विद्युत सेल किसको किससे बदलता है भाई? शाबाश बताइए। मैग्नेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में, हीट एनर्जी को मैग्नेटिक एनर्जी में, लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में, और लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत में। शाबाश, प्रकाश सेल किसको किसमें बदलता है भाई? देखो जनित्र यानी जनरेटर पूछे तो क्या बताओगे? यांत्रिक को विद्युत में, ठीक है, और विद्युत को यांत्रिक में विद्युत मोटर हो गया। अब इसमें देखो आपने फोटोसिंथेसिस सुना है, प्रकाश संश्लेषण सुना है, क्वेश्चन ये भी आता है प्रकाश संश्लेषण किसको किस में चेंज करती है, बताओगे? किस ऊर्जा को किस में बदलती है प्रकाश संश्लेषण? देखिए प्रकाश संश्लेषण सौर ऊर्जा को, बताओ शाबाश, मैं मैंने हिंट दे दिया, अब भी बता दो। सौर ऊर्जा को रसायन ऊर्जा में बदलती है वही प्रकाश संश्लेषण, ठीक है। फोटोसिंथेसिस सौर को रसायन में होता है भाई। और प्रकाश संश्लेषण सबसे ज्यादा किस में होता है बताओगे? शैवाल में होता है। तो इसका राइट आंसर डी आएगा बच्चों। इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका डी आएगा। किसी विद्युत पंखे की गति को कम करने के लिए, अब देखो गर्मी चल रही है तो कोई आपका पंखा कम कर दे, बंद नहीं कम करेगा तो कम किससे करेगा आपको, जिससे आपको गुस्सा आएगा, यार पंखा थोड़ा तेज चला दे यार गर्मी ज़्यादा लग रही है, ऐसे हम बोलते हैं ना। बताइए क्या आएगा? कई तो ऐसे जी मैं तो एसी में सोऊं हूँ, है ना, नहीं जी मैं तो कूलर के नीचे सोता हूँ, तो ये उसमें भी होता है। बताइए एसी में नहीं, इसमें बताइए क्या आएगा? प्रवर्धक आएगा, गति व्यापक आएगा, स्विच आएगा, दृष्टिधारी आएगा, रेगुलेटर स्विच, बताइए शाबाश क्या आएगा? इसका राइट आंसर क्या आएगा? शाबाश, पंखे को, विद्युत पंखे को रेगुलेटर आएगा जी, ठीक है। मेरा अब देखिए नेक्स्ट देखिए आप, यहाँ एक पंखा वर्ड आ रहा है बच्चों, और पंखे से मेरे एक आर्मी में क्वेश्चन आया हुआ था, तो मैं पूछ लूं, चलो मैं पूछ लेता हूँ। क्वेश्चन ये है कि पंखे का आविष्कार किसने किया? शाबाश आंसर दीजिए, विद्युत पंखे का आविष्कार किसने किया?
सुलर एस व्हीलर ने किया था जी, एस एल व्हीलर ने किया था विद्युत पंखे का आविष्कार, याद रखना भाई। नेक्स्ट देखिए, चलो ये बताइए आलू की आंखें किसके लिए उपयोगी होते हैं? शाबाश, जो आलू की आंख होती है, देखिए आलू की आंख आपने कल परसों मैंने चकचुंदर की आंख पढ़ाई थी, चमगादड़ की, आज आलू की आंख पढ़ा रहा हूं। आलू की आंख किसके लिए उपयोगी होती है बताइए? न्यूट्रिशन के लिए, रेस्पिरेशन के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए। शाबाश, जो वेजिटेटिव होते हैं ना भाई, कि उसको बोलते हैं कायिक प्रवर्धन, प्रोग्रेशन के लिए जो वेजिटेटिव होते हैं ना, मैं बताऊंगा आपको आलू की आंखें किसके लिए उपयोगी होते हैं। हो गई, बताऊं अब? आलू में गणेश भगवान तो देखा होगा आपने व्हाट्सएप वगैरह पे, फेसबुक पे, आलू में गणेश जी दिख गए होते हैं ना, तो आलू की आंखें भी होती हैं। अब सुनिए, होता होता क्या है कि जो इसमें क्या राइट आंसर क्या आएगा, इसका कायिक प्रवर्धन आएगा। क्या होता है कि जैसे कोई आलू ले लो आप, ठीक है, ये क्या होता है इसमें किसी नर और मेल फीमेल के लैंग्वेज के लिए, इनको बढ़ाने के लिए मेल फीमेल की तो आवश्यकता होती नहीं है। ये क्या होते हैं, आप एक आलू को रख दो उसके टुकड़े को, वो दोबारा उग जाता है किसी भी से। जैसे हम गुलाब, गुलाब की डाल ले लो, उगा दो, समझ गए ना, ये वही तो है कायिक प्रवर्धन। तो उसके लिए किसके लिए उपयोगी होते हैं, दोबारा उगाने के लिए, ठीक है ना, समझ गए होंगे आलू। और आलू में, आलू को रखे रखे क्या होता है कि कहीं नहीं कहते आलू उग गया भाई, वो इसी तरीके से उग जाते हैं भाई, कट्टे में रखे रखे आलू उग गए। कई बार होते हैं आलू में होता क्या है कि एक ब्लैक ब्लैक होता है, वो कौन सा रोग होता है भाई, और वो किसकी कमी से होता है, उस रोग का नाम बताओ और किसकी कमी से होता है। शाबाश। आलू का जो हार्ट होता है ना, उसमें एक ब्लैक आर्म रोग होता है और वो ऑक्सीजन की कमी से होता है। जैसे कि कोई स्टोरेज है, स्टोरेज में आलू रखे रखे हैं और उनको ऑक्सीजन नहीं मिल रही, तो कौन सा रोग हो जाता है बच्चों, उसमें ब्लैक आर्म रोग हो जाता है, जिसमें आलू की आंखें किसके लिए उपयोगी होते हैं, तो, तो जिसमें आलू है ना काला पड़ जाता है अंदर से, कभी आपने काटा हो देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बच्चों, इसका डी आएगा, कायिक प्रवर्धन। देखिए गुलाब का मैंने अच्छा सबसे अच्छा बता दिया, जैसे गुलाब का कोई छोटी डाली भी ले आओ वो भी उग जाती है ना, उगती है, तो कायिक प्रवर्धन होता है। इसी तरह के आलू का कोई भी टुकड़ा ले लो वो उग जाएगा। नेक्स्ट चलो, ध्यान से देख लो, कोई भी कोई जल्दी नहीं है।
पढ़ना जरूरी है, सोना इतना जरूरी नहीं है। इतना बोला मैंने, ये नहीं बोला कि नहीं सो आप, सो लेकिन लिमिट से, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, देख लीजिए बच्चों, साइलेंट वैली में एक दुर्लभ और विलुप्त जानवर कौन सा है? कस्तूरी मृग है, बांध है, सिंहमुख बंदर है और गेंडा है। और चैनल क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए बच्चों, ठीक है ना। कमेंट कीजिए, आप बताइए, आंसर दीजिए ना। साइलेंट वैली में दुर्लभ और लुप्त प्राय जानवर को कौन सा है, शाबाश बताइए। कस्तूरी मृग, बांध, सिंहमुख बंदर या गेंडा। तो बच्चों इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका राइट आंसर आएगा सिंहमुख बंदर। देखिए कौन सा है सिंहमुख, मतलब ज़्यादा ऐसा कोई हैवी नहीं है, डरने की कोई बात नहीं। मैं आप मैं ना अभी मिलवाता हूँ आपसे इनको, आप मिल लेना इससे, नाम से ही है सिंहमुख। और आप देखो, ये देखो, ये रहे सिंहमुख साहब, शेर जैसा मुंह दिख रहा है ना भाई। इस बंदर की प्रजाति का शेर जैसा मुंह होता है भाई, है बंदर ही। अब शेर जैसा मुंह होगा, बंदर वाले गुण थोड़ी आएंगे, तो शेर वाले गुण थोड़ी आएंगे, बंदर वाले नहीं शेर वाले। तो देखिए बच्चों, ये है सिंहमुख बंदर, जो साइलेंट वैली है उसमें इसको क्या कर रहे हैं, उसमें इसको वो कर रहे हैं, विलुप्त होने से बचा रहे हैं इसको। साइलेंट वैली में एक दुर्लभ और लुप्तप्राय जानवर कौन सा है, तो कौन सा है जी? इसका राइट आंसर लगा दूं आपके सामने, सिंहमुख बंदर, ठीक है। देखिए बच्चों, मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप पढ़ते रहिए, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये मोटिवेशन आप लोगों के लिए, आप न थकें, न हारें, न ही बैठें, न ही अपनी किताबों को अपने से दूर रखें। आप हौसला रखिए, अपनी जिद पर ऐसे अड़ जाओ कि भाई लगना है चाहे कुछ भी हो जाए। जो टॉपिक नहीं आता उसको पढ़ना है, चाहे एक बार पढ़ो, दस बार पढ़ो, पंद्रह बार पढ़ो, कैसे भी पढ़ो, उसको पढ़ना है। और हमारी सुपर क्विज आपके लिए हमेशा ओपन रहेगी, ठीक है, जो टॉपिक आपका कमज़ोर आप हमें बताइए, हम ऐसा करा देंगे कि आप ऐसा कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा बच्चों। जय हिंद दोस्तों, जय भारत दोस्तों। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद। अपने अंदर हौसला बनाए रखिए, मैं अब भी कह रहा हूँ।